Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Quick Helper पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि जिन छात्रों ने बारहवीं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यानी PCB के साथ करी है वो आगे क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं ज़्यादा वक्त ना गवा कर आज के वीडियो पर। दोस्तों बारहवीं की बोर्ड परीक्षा देने के बाद से छात्रों को यह दुविधा रहती है कि बारहवीं पर की पढ़ाई पूरी करने के बाद आगे क्या करें कि उनका भविष्य उज्जवल हो, वे उच्च शिक्षा के लिए आगे किसी कोर्स को ज्वाइन करें या किसी नौकरी के लिए प्रयास करें। आप सभी में से किसी ने बारहवीं विज्ञान विषयों के साथ की होगी तो किसी ने बारहवीं कॉमर्स विषयों के साथ की होगी या फिर किसी ने बारहवीं आर्ट्स के विषयों के साथ की होगी। आपने चाहे किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं की परीक्षा पास की हो, समस्या सबकी एक सी होती है कि इस वक्त अगर आगे की पढ़ाई की जाए तो क्या कोर्स किया जाए, अगर नौकरी की तैयारी करें तो किस पद के लिए करें जो कि बारहवीं में पास के लिए अनुकूल हो और सबसे अच्छी हो। इन सब प्रश्नों के कारण आपके मन में बहुत ज़्यादा उथल पुथल होने लगती है और उस वक्त उनको गाइड करने वाला कोई भी नहीं होता। हाँ, अगर आपके घर में पढ़े लिखे लोग हैं तो वो आपको बता सकते हैं कि बारहवीं के बाद क्या कर सकते हो। जिनके घर में कोई गाइड करने वाला नहीं है तो उनके लिए हम हैं। हम उनकी इस सारी दुविधाओं का समाधान करने के लिए ही यहाँ हैं। हम आपको यहाँ बताएंगे कि बारहवीं के विकल्प बारे में आप आगे क्या कर सकते हैं। दोस्तों जब हमने दसवीं में पास की थी तब हम तब तक हमें सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते थे, लेकिन दसवीं के बाद हमने अपनी पसंद के विषयों का चुनाव किया। जैसे कि हमें आगे इंजीनियरिंग या डॉक्टर की तैयारी करनी है तो हमने विज्ञान शाखा का चुनाव किया, अकाउंट के क्षेत्र के लिए कॉमर्स का चुनाव किया तथा वकील सिविल और पॉलिटिक्स के क्षेत्र के लिए आर्ट्स का चुनाव किया था। इसी तरह आपको अपने उसी चुने हुए क्षेत्र की ओर आगे बढ़ना है जिससे कि आपकी रुचि थी या रुचि है। लेकिन घटना ये आती है कि अब बारहवीं के बाद आपको समझ नहीं आ रहा होता है कि आगे क्या किया जाए, क्योंकि आजकल इतने सारे कोर्स उपलब्ध हैं कि आप भ्रमित हो जाते हैं कि किस कोर्स को किया जाए। चलिए हम आपको बताते हैं कि बारहवीं के बाद करियर ऑप्शन कि आप आगे क्या कर सकते हैं या किस नौकरी के लिए तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों बारहवीं में जो है तीन स्ट्रीम होती हैं, आर्ट्स, विज्ञान, कॉमर्स। और साइंस स्ट्रीम में जो है तीन स्ट्रीम होती हैं, PCB, PCB और PCBM, जिसके लिए पीसीएम का PCBM का वीडियो जो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथ्स का वीडियो मैं कल बना चुका हूँ, उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। और PCB, PCM और बचा है जिस पे आज हम PCB पे बात करने वाले हैं। दोस्तों जैसा कि हम लोग को पता है कि अधिकांश बच्चे जो भी दसवीं में अच्छे अंक प्राप्त करते हैं वे अक्सर बारहवीं में साइंस वर्ग का चुनाव करते हैं। साइंस स्ट्रीम थोड़ी सी मुश्किल होती है, अतः जो बच्चे इस इस स्ट्रीम को चुनते हुए अक्सर इंजीनियर, डॉक्टर की तैयारी करते हैं, गणित के क्षेत्र में अपना भविष्य बनाते हैं। इसके अतिरिक्त कुछ बच्चे कॉमर्स या आर्ट्स वर्ग लेते हैं जिन्हें बैंक या सिविल, वकील, पॉलिटिक्स में रुचि होती है। विज्ञान वर्ग को चुनने वाले विद्यार्थियों के पास भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान मूल विषय होते हैं तथा गणित और जीव विज्ञान में विकल्प होता है। अतः साइंस वर्ग के उम्मीदवारों के पास बारहवीं में पीसीएम या पीसीबी या PCBM के साथ विषय होते हैं। जिन छात्रों ने बारहवीं कक्षा भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान यानी PCB से उत्तीर्ण किए हुए छात्र बारहवीं कक्षा के बाद मेडिकल जैसे एमबीबीएस, बीडीएस के एंट्रेंस एग्जाम यानी नीट की तैयारी कर सकते हैं। वैसे इसके अतिरिक्त और भी छात्रों के पास बहुत से अन्य विकल्प मौजूद हैं, जैसे 12th PCB के साथ जिन भी छात्रों ने की है तो वो B pharma, BSc nursing, paramedical, BMS यानी bachelor of Ayurvedic medicine and surgery आदि कोर्स कर सकते हैं। और आप ये कुछ नहीं करना चाहते तो आप BSc या B.sc honours भी कर सकते हैं, जिनका वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूँ और इन वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो दोस्तों चलिए आज आप आपको फ्लो चार्ट के जरिए बता बताते हैं कि आप बारहवीं PCB करने के बाद क्या क्या कर सकते हैं।
दोस्तों सबसे पहला है कि आप बीएमएस कर सकते हैं और बीएमएस करके एमडी करने के पश्चात आप एक डॉक्टर बन सकते हैं। आप बीएचएमएस कर सकते हैं, आप बीबीएससी कर सकते हैं। दोस्तों आप बीडीएस करने के बाद अगला ऑप्शन है बीडीएस। दोस्तों बीडीएस करने के बाद आप एमडीएस करके एक अच्छे दंत चिकित्सक बन सकते हैं। दोस्तों आप नीट क्वालिफाई करने के बाद अगला मतलब करियर ऑप्शन है नीट क्वालिफाई करने के बाद आप एमबीबीएस करने कर ले कर सकते हैं और एमबीबीएस करने के बाद एमडी या एमएस कर सकते हैं और एमडी एमएस करने के साथ करने के बाद आप एक स्पेशल डिप्लोमा कर सकते हैं डॉक्टरी के लिए और आप एक अच्छे डॉक्टर बन सकते हैं। दोस्तों इनमें से आप कुछ नहीं करना सक करना चाहते हैं तो आप अपने करियर को उज्जवल बनाने के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन एक है कि आप पहले मेडिकल कोर्स कर लीजिएगा। दोस्तों इन सभी कोर्सेज पे मैं अलग अलग डिटेल वीडियो बनाऊंगा, इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग चार साल की होती है, इस पर भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों आप कुछ नहीं करना चाह सकते हैं तो आप डिप्लोमा इन नर्सिंग में कर लीजिए। बीएमएलटी कर सकते हैं, बीएमएलटी करने के बाद भी आप डॉक्टर बन सकते हैं। और यदि आप कुछ नहीं करना चाहते तो आप बीएससी कर सकते हैं। बीएससी आप माइक्रोबायोलॉजिस्ट कर सकते हैं, बॉटनिस्ट कर सकते हैं, जूलॉजिस्ट कर सकते हैं, केमिस्ट्रिस्ट कर सकते हैं। इसके बाद एमएससी कर सकते हैं। एम एमएससी करने के बाद एम फिल करके आप प्रोफेसर बन सकते हैं पीएचडी करके। दोस्तों या आप एमएससी बायोटेक से करके एमटेक बायोटेक से कर लें, ठीक है। और बीएससी होम साइंस कर सकते हैं। दोस्तों बीएससी होम साइंस कर सकते हैं। दोस्तों यदि हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी हो कि 12th PCB करने के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं, तो आप इस वीडियो को लाइक तथा शेयर करें और कमेंट में हमें राय ज़रूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल Quick Helper को सब्सक्राइब कर दें तथा अगली वीडियो हमारी जो है वो पीसीएम छात्रों के लिए होगी। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।